आपका पहला सवाल है, धर्ती का सबसे पहला फल कौन सा है? आपका ओप्सन है A. खजूर, B. केला, C. आप, D. पपीता इसका सही जवाब है B. केला आपका दूसरा सवाल है, किस देश के लोग सबसे ज्यादा पूजा करते हैं? आपका ओप्सन है A. भारत, B. जापान, C. श्री लंका, D. पाकिस्तान इसका सही जवाब होगा A. भारत आपका तीसरा सवाल है, श्रीर के किस अंग में खून नहीं होता है? आपका ओप्सन है A. आख, B. कान, C. ना, D. ना, खून इसका सही जवाब होगा D. ना, खून आपका चौथा सवाल है, दुनिया में सबसे सस्ता सोना कहां मिलता है? आपका ओप्सन है A. भारत, B. रूस, C. दुबई, D. अमेरिका इसका सही जवाब होगा C. दुबई आपका पाँचवा सवाल है, सबसे ज्यादा केसर का उत्पादन किस राज्य में होता है? आपका ओप्सन है A. जम्म कश्मीर, B. पंजाब, C. केरिन, D. गुजराद इसका सही जवाब होगा A. जम्म कश्मीर, रोजाना ऐसे ही वीडियो देखने के में हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेलाकर ओन कर लेजिए आपका छठा सवाल है, गरीब की गाय किसे कहा जाता है? आपका ओप्सन है A. भैंस को, B. बकरी को, C. भेंको, D. गधी को इसका सही जवाब होगा, B. बकरी को आपका साथवा सवाल है, वह कौन सा फल है जिसका बीज उसके बाहर होता है? आपका ओप्सन है A. संतरा का, B. नारियल का, C. सेब का, D. स्ट्रॉबेरी इसका सही जवाब होगा, D. स्ट्रॉबेरी आपका आठवा सवाल है, औरत अपने पूरे जीवन में कितने बच्चों को जन दे सकती है? आपका ओप्सन है, A. बारा बच्चे, B. अठारा बच्चे, C. पच्चीज बच्चे, D. चालीस बच्चे इसका सही जवाब होगा, D. चालीस बच्चे आपका नौवा सवाल है, ऐसी कौन सी चीज है जो गर्म करने पर जम जाती है? आपका ओप्सन है, A. दूद, B. शेह, C. अन्दा, D. चालीस बच्चे इसका सही जवाब होगा, C. अन्दा आपका दस्वा सवाल है, किस देश के लोग भारत नहीं घूम सकते हैं? आपका ओप्सन है, A. पाकिस्तान, B. चीन, C. नेपाल, D. उत्तर कोरिया इसका सही जवाब होगा, D. उत्तर कोरिया रोजाना ऐसे ही विडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सबस्प्राइब करके बेलाइकर पोन कर लिजिए आपका ग्यारावा सवाल है, भारत देश की खोज किसने की थी? आपका ओप्सन है इसका सही जवाब होगा, B. वासकोडिगामा आपका बारावा सवाल है, कुत्ता के काटने से कौन सी बीमारी होती है? आपका ओप्सन है इसका सही जवाब होगा, A. रेबीज आपका तेरावा सवाल है, शेर किस जानवर से डरते हैं? आपका ओप्सन है इसका सही जवाब होगा, A. हाथी से आपका चौदावा सवाल है, बिच्छो का जहर कहां होता है? आपका ओप्सन है इसका सही जवाब होगा, B. डंग में आपका पंदरावा सवाल है, ऐसा कौन सा पक्षी है? जो पत्थर भी खाता है आपका ओप्सन है, A. कौ, B. गिद, C. कबुगर, D. शुतुर मुर्ग इसका सही जवाब होगा, D. शुतुर मुर्ग रोजाना ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेला आइकन ओन कर लेजिए आपका सोलावा सवाल है, सोने के आभूशन बनाते समय सोने में क्या मिलाया जाता है? आपका ओप्सन है, A. चानली, B. टामबा, C. पीतल, D. अल्यूमीनियम इसका सही जवाब होगा, B. टामबा आपका सत्रावा सवाल है, एशिया महाद्वीब में कुल कितने देश है? आपका ओप्सन है, A. पचास देश, B. चालीस देश, C. सैंटालीस देश, D. छबीस देश इसका सही जवाब होगा, A. पचास देश आपका अठारावा सवाल है, नौ दो ग्यारा होना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा? आपका ओप्सन है, A. छूट जाना, B. भगा देना, C. छूटी दे देना, D. भाग जाना इसका सही जवाब होगा, D. भाग जाना आपका उन्नीस वा सवाल है, भारत के किस गाव में विदेशी महिलाय मर्दों से प्रेगनेंट होने आती है, आपका ओप्सन है, A. मलाणा, B. लांडोर, C. जटींगा, D. आर्यन वैली इसका सही जवाब होगा, D. आर्यन वैली अब यह सवाल आपके लिए आप लोग इस सवाल का जवाब कमेंट बॉक्स में जरूर रताए, गौतम बुद्ध की मृत्यू कहां होई थी, आपका ओप्सन है, A. सारनाथ, B. लुंबिनी, C. गया, D. कुशिनगर इसका सही जवाब क्या होगा, आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, और चैनल को आप लोग सबसक्राइब करके वेलाइकन ओन कर लिजिए, धन्यवाद